पता नहीं क्या सोचकर ये मूवी मैंने देखनी शुरू की, मतलब उस वक्त क्या दिमाग में आया होगा कि मैंने इस इस मूवी को देखना शुरू किया होगा। तो आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे the sand movie के बारे में। ये एक हॉलीवुड मूवी है, या फिर कहूं यार कुछ लोगों ने नया नया कैमरा लिया होगा और अपने कैमरे को टेस्ट करने के लिए उन्होंने सोचा होगा एक वीडियो रिकॉर्ड कर लेते हैं, तो इसे मूवी ना कहकर इसे वीडियो कहें तो ज्यादा अच्छी रहेगी। मतलब डिफरेंस आता है ना, वीडियो आमतौर पर हम जैसे लोग जैसे रिकॉर्ड कर लेते हैं, जैसे ये वीडियो आप देख रहे हो, ऐसे ही उन्होंने ये एक घंटे बीस मिनट की वीडियो रिकॉर्ड की होगी और इसको कहा होगा कि लो भैया ये मूवी हमने बना दी है। तो खैर इस वीडियो में जो स्टोरी दिखाई गई है उसके बारे में बात कर लेते हैं। कुछ एडल्ट जो लोग हैं वो बीच के ऊपर जाते हैं पार्टी शार्टी करने और वहां पर फुल ऑन टल्ली होते हैं, नशे में होते हैं। और फिर कोई एक उस एडल्ट में से कोई एक व्यक्ति जो है एक अजीबोगरीब अंडा कहीं से चक्के ले आते हैं और उसको वो नशे में तोड़ देते हैं। अब अगले दिन जब वो उठते हैं तो उस अंडे में से कोई चीज निकलती है, वो मिट्टी में समा जाती है। और अब कोई भी इंसान मिट्टी के ऊपर जो बीच का जो एरिया है जहां पर जैसे कदम रखेगा तो वो मिट्टी उसे खा जाएगी या फिर कहीं उसे जान ले लेगी, अपने अंदर वो समा लेगी। ये वाला कॉन्सेप्ट इसके अंदर दिखाया गया है। अब ये लोग अपनी जान कैसे बचाते हैं, ये सारी चीजें जो है इस एक घंटे बीस मिनट की मूवी या फिर कहूं एक घंटे बीस मिनट की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। अब यहां पर जो ये कॉन्सेप्ट मुझे सुना, जैसे मैंने इसके बारे में पढ़ा तो मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगा कि यार सैंड यानी जो मिट्टी है वो खा जाएगी, उसमें पता नहीं कितना इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट हमें दिखाया जाएगा। इस बिहाफ पे मैं इस वीडियो को देखने बैठा था, लेकिन सच में बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट किया हर एक मामले में। भले ही आप स्टोरी की बात कर लो, इसके अंदर कहीं पर भी आपको वो हॉरर नहीं मिलेगा। हाँ, एक चीज मैं मानता हूं कि इसमें आप कई सारे कहेंगे यार इसमें जो अंडे में से कुछ निकला उसकी स्टोरी नहीं दिखाई गई, एक तरफ से वो भी अगर हम साइड में हटा देते हैं, उसके अलावा भी जो मिट्टी जैसे लोगों को खा रही है वहां पर जैसे वीएफएक्स यूज किए जाने चाहिए थे या फिर इसको जैसे हॉरर बनाने की जो कोशिश की गई है वो कहीं से भी नहीं बनती है। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे जो वीएफएक्स है वो आपको ऐसे मतलब दिखा, एक तो दिखाया ही नहीं गया, वीएफएक्स में कमी तो बाद में निकालना, जो दिखाए जाए वीएफएक्स उसके ऊपर बात कर लेते हैं। भाई कोई इंसान जैसे मिट्टी के ऊपर पैर रखता है, जैसे ही उसको मिट्टी खा रही होती है, भाई कैमरा कहीं और ही घुमा देते हैं, लोगों के रिएक्शन दे रहे होते हैं, वो दिखाते नहीं कि एक्चुअल में हो क्या रहा है मिट्टी के ऊपर, वो बिल्कुल भी नहीं। ऑब्वियसली इससे ये पता चलता है वीएफएक्स के रुपए बचाने की कोशिश की गई। और जितना भी इसके अंदर दिखाया गया वीएफएक्स को लेकर, भाई साहब इतने वाहियात वीएफएक्स हैं, सच में इससे बढ़िया वीएफएक्स तो यूट्यूबर यूज कर लेते हैं अपनी वीडियोस के अंदर। मुझे लगा होगा इन्होंने कोई नो सीखा है या फिर जिन्होंने जिसने अभी अभी कदम रखा है वीएफएक्स की इस दुनिया में, उससे कहा होगा कि भाई एडिटिंग वेडिटिंग कर दियो, थोड़े बहुत वीएफएक्स हैं इसको भी थोड़ा देख लिया है, क्योंकि हमने नया नया कैमरा लिया है, वीडियो बनाई है, तो यार थोड़ा बहुत हमें चाहिए कि वीएफएक्स भी इसमें डाल दें। और स्टार्टिंग में जब आप इस मूवी को, इस वीडियो को देखोगे तो आपको लगेगा यार कैमरे से शूट की गई है, मतलब कि ऐसी फीलिंग आएगी। मुझे भी ऐसे लगा यार कैमरे से रिकॉर्ड की गई है और इसका बस ऐसे ही देख रहा हूं, मुझे लगा बाद में सही से वीडियो क्वालिटी हो जाएगी, लेकिन बिल्कुल भी नहीं। ना इसमें ढंग के वीएफएक्स है, ना इसके अंदर कोई हॉरर है, ना ही हम इसके कैरेक्टर से कनेक्ट हो पाते हैं।
मतलब एक घंटा बीस मिनट वेस्ट कर देती है ये वीडियो। हाँ, हिंदी डब में है, जो एक मैं सोच रहा हूं इन्होंने खर्चा किस बात का कर दिया इसको हिंदी डब में करा के, काहे को क्या जरूरत थी हिंदी डब में, ऐसे ही काम चल रहा था ना। इसमें कुछ बातें तो है नहीं, ना कोई इसमें डायलॉग है, ना इसके अंदर कोई ढंग के वीएफएक्स स्टोरी है, ऐसे ही देख लेते हैं। हाँ, न्यूड सीन थोड़े बहुत इसके अंदर डाले गए हैं, एडल्ट सीन लगता है कि उसी के बेस पे इसको चलाने की कोशिश की गई थी, लेकिन नहीं भाई, मेरी तरफ से तो बिल्कुल भी डिसअपॉइंट एक ही एक वीडियो है। तो जीरो आउट ऑफ टेन में इसको देना चाहूंगा। अगर आप लोगों ने द सैंड करके वीडियो देखी है तो बता देना कि आपको कैसी लगी, और नहीं देखी है तो मैं बिल्कुल भी अपनी तरफ से तो ऐसी चीजें रिकमेंडेड नहीं करूंगा। काहे को अपने एक घंटा बीस मिनट वेस्ट करने का, कुछ और चीज देखने का। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।